Hello everyone, welcome to IFS। So कैसे हैं सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपना प्रिपरेशंस भी कर रहे होंगे फॉर the upcoming exams के लिए। Okay, either for UGC NET as well as for the SET exams के लिए। तो आज मैं आप सबके साथ जुड़ा हूँ इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट को देखने के लिए। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि सेट में भी बहुत बार प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं और उसके साथ साथ UGC NET में तो पूछे जाते ही जाते हैं। तो यहाँ पे जो भी UGC NET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, सेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ये टॉपिक दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो फटाफट से इस सेशंस को जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर कीजिए। ओके, ज़्यादा से ज़्यादा UGC NET के फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। महाराष्ट्र सेट का एग्जाम आने वाला है, mh set के स्टूडेंट के साथ शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि वो आपके साथ साथ उनका भी बेनिफिशियल हो पाएगा। ओके, और जो भी यहाँ पे जुड़ चुके हैं फटाफट से सेशन को लाइक कीजिए। ओके, लाइक का बटन दबा सकते हैं और उसके साथ साथ जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि सबसे फर्स्ट सबसे तेज आप सबको यहाँ पे नोटिफिकेशन हमारे तरफ से मिलते रहेगा। ओके, चलिए, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904। सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 डेट याद रखेंगे, कब आया था? इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट आया था 1904 में। मैं यहां पे लिख लिख के आपको बताऊंगा। Indian Indian university act date याद रखेंगे। सबसे पहले आया कब था? 1904 में आया था। ये डेट आपको याद रखना है। अब देखो, अंग्रेजों का ये मानना था कि यूनिवर्सिटीज जो है वो डीजनरेट हो चुके हैं into factories, into factories for producing political revolutionaries. अब इनका ये मानना था कि जो यूनिवर्सिटीज बने थे उस समय सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहे थे पॉलिटिकल रिवॉल्यूशनरी, तो इसके लिए भी ये एक्ट को लेके आया गया था। ये भी क्वेश्चन आपको पूछ सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल रिवॉल्यूशनरीज प्रोड्यूस हो रहे थे उस समय। तो चेयरमैन का नाम याद रखेंगे, hence to set the education system in order. तो एजुकेशन सिस्टम को ऑर्डर में लेके आने के लिए तो इंस्टीट्यूटेड रेले कमीशन। अब इसका दूसरा नाम क्या है? रेले कमीशन भी बोलते हैं इसे, रेले कमीशन भी बोलते हैं। अब रेले कमीशन आया कब था? 1902 में आया था। ये भी याद रखिए, ये भी आपको पूछे जाएंगे। रेले कमीशन आया 1902 में। इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट में जो चेयरमैन थे उनका नाम भी आपको याद रखना है। चेयरमैन का नाम याद रखिए, Thomas, Thomas Raleigh was the chairman of this commission. Okay, to go through the entire education system in the country. अब उस समय के वाइसरॉय का नाम याद रखेंगे। उस समय वाइसरॉय कौन थे? कर्जन।
कर्जन थे वाइसरॉय। तो इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट कब पास हुआ? 1904 में। और इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन कब आया था? ये कमीशन बना था 1902 में और कानून में कब पास हुआ? 1904 में पास हुआ। अब इनका ये बोलना था कि जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं भारत में उन सबको किसके अंडर में लाना है? गवर्नमेंट के, सरकार के अंडर में रखना है। तो control of the government, university should be under the control of government के अंडर में लेके आना है। इसके ऊपर भी इन्होंने बात की थी। क्लियर हुआ? आई होप यहां तक आपको समझ आया होगा, याद हो चुका होगा। तो इस स्लाइड में आपको क्या-क्या याद रखना है? इस स्लाइड में आपको याद रखना है कि इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट कब पास हुआ था? 1904 में पास हुआ था। अब इनका अंग्रेजों का ये मानना था, बिलीव था कि जो यूनिवर्सिटीज है उनका स्टैंडर्ड बहुत ही ज्यादा डीजनरेट हो चुका है, गिर चुका है। एंड here सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल रिवॉल्यूशनरीज, क्रांतिकारी प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो एजुकेशन सिस्टम को ऑर्डर में लेके आने के लिए रेले कमीशन आया। अब रेले कमीशन को हम इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन भी बोलते हैं, 1902 में आया। अब ये क्या किया, entire education, entire university education को स्टडी किया, ओके। और कमीशंस ने रिकमेंड क्या किया, कर्जन, कर्जन थे उस समय के वाइसरॉय, ओके। और इन्होंने ये बोला कि जितने भी यूनिवर्सिटीज है भारत में उनको स्ट्रिक्ट निगरानी में रखना है, किसके कंट्रोल में रखना है, गवर्नमेंट के कंट्रोल में रखना है। ये हो गया आपका पहला स्लाइड। अब की प्रोविजन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। यहां पे मैं स्टार लगा रहा हूं, ये अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से सुनेंगे और कॉपी में नोट डाउन करेंगे। तो जो इन्होंने रिकमेंडेशंस क्या-क्या दिया था, सबसे पहले यूनिवर्सिटीज जो है were to give more attention to study and research. अब जो यूनिवर्सिटीज होंगे वहां पे सिर्फ और सिर्फ अटेंशन किसके ऊपर दिया जाएगा, स्टडी और रिसर्च के ऊपर ही फोकस किया जाएगा। Number of fellow of the university and their period in office were reduced and most fellows were to be nominated by the government. अब देखिए, सबसे पहले इन्होंने फोकस किया किसके ऊपर, स्टडी एंड रिसर्च के ऊपर फोकस किया। स्टडी एंड रिसर्च, कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ स्टडी किया जाएगा, पढ़ाया जाएगा और रिसर्च के ऊपर फोकस होगा, ये याद रखेंगे, ओके। फेलो को रिड्यूस करना है, नंबर ऑफ फेलो को क्या करना है, नंबर ऑफ फेलो को रिड्यूस करना है, इसके ऊपर फोकस करना है। और जो भी फेलोशिप होगा उसको नॉमिनेटेड किसके द्वारा किया जाएगा, गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा। गवर्नमेंट के पास है, government was to have power to veto university senate, okay, regulation and would amend this regulation और pass regulation on its own. तो गवर्नमेंट के पास वेटो पावर आ जाएगा कि गवर्नमेंट अपने हिसाब से सीनेट का मेंबर कौन बनेगा, सीनेट का रेगुलेट क्या होगा, उसके ऊपर डिसाइड करेगा। तो यहाँ पे गवर्नमेंट के पास पावर हो जाएगा, आ जाएगा power over the senate, okay.
सीनेट के ऊपर पावर आ जाएगा, ओके, और उसके हिसाब से वो अमेंड कर सकते हैं, सरकार अमेंड कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं, रेगुलेशंस पास कर सकते हैं अपने हिसाब से। कंडीशंस को और स्ट्रिक्ट बनाया जाएगा for affiliation of private colleges. Private colleges को स्ट्रिक्ट एफिलिएशन सिस्टम को लेके आया जाएगा। क्या लेके आया जाएगा? स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट एफिलिएशन सिस्टम को लेके आया जाएगा। स्ट्रिक्ट एफिलिएशन सिस्टम को लेके आया जाएगा। Okay, 5 lakh rupees were to be sanctioned per annum for 5 years. Improve the higher education and universities. उसके साथ साथ higher education के इंप्रूवमेंट और यूनिवर्सिटीज के इंप्रूवमेंट के लिए सरकार 5 लाख रुपया देगा per annum for 5 year. 5 साल के लिए 5 लाख रुपीस दिया जाएगा। Okay, 5 lakh rupees, 5 lakh rupees दिया जाएगा। ओके, ये भी याद रखेंगे हम, फॉर 5 इयर्स। कितने साल तक? 5 साल तक यहाँ पे आपको 5 लाख रुपीस दिया जाएगा। और उसके साथ साथ और क्या बोला गया, कर्जन ने जस्टिफाइड किया greater control over the universities in the name of quality and efficiency. तो कर्जन का यह मानना था कि ज्यादा से ज्यादा कंट्रोल रखना है यूनिवर्सिटीज के ऊपर, क्वालिटी और एफिशिएंसी के ऊपर फोकस करना है। But actually sought to restrict education and discipline to educated towards loyalty to the government. बस इनका सिर्फ बहाना था कि क्वालिटी और एफिशिएंसी इंप्रूव करना है, बस इनका मेन उद्देश्य यही था कि लॉयल्टी बढ़ाना सरकार के लिए और जो क्रांतिकारी प्रोड्यूस्ड हो रहे हैं, जो रिवोल्यूशनरीज प्रोड्यूस्ड हो रहे हैं, उनको कम करना, उनको रोकना। तो ये कुछ की प्रोविजंस थे इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904 के। क्लियर हुआ? अब देखिए हमने जो जो पढ़ा मैं उसको और एक बार रिपीट कर देता हूं आपको। तो सबसे पहले हमने इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट में पढ़ा कि आया कब था, 1904 में आया था, ये याद रखना है। इनका ये मानना था कि जो उस समय के जो यूनिवर्सिटीज बने थे वो बहुत ही डीजनरेट हो चुके थे इनटू फैक्ट्रीज, और वहां पे सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल रिवॉल्यूशनरी प्रोड्यूस्ड हो रहे थे, ये याद रखना है। ओके, और ये सब सिस्टम को कंट्रोल में लेके आने के लिए रेले कमीशन का गठन किया गया था 1902 में। ओके, जिसको इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन भी बोला जाता है। और जो रेले थे वो चेयरमैन बने थे, थॉमस रेले। ओके, और यहाँ पे उस समय के वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड कर्जन थे। अब इसको याद कैसे रखोगे? देखिए कर्जन, कर्जा से याद रख सकते हो, कर्जा ले लेके वो यूनिवर्सिटीज बनाते थे। और रेले से याद रख सकते हो, थॉमस रेले, वो रेले रेस दौड़ता था, रेले रेस करता था और दौड़ दौड़ के जाता था, और क्या क्या रिकमेंडेशंस कर सकते हैं, क्या क्या रिकमेंडेशंस लेके आ सकते हैं, वो कर्जन को बताता था। ओके, और उसके साथ साथ इन्होंने और क्या क्या बोला, इन्होंने ये बोला कि जितने भी यूनिवर्सिटीज उस समय बने थे उनको स्ट्रिक्ट कंट्रोल में रखना है, सरकार के हाथ में रखना है। ओके, उसके साथ साथ और हमने क्या पढ़ा कि यूनिवर्सिटीज़ में सिर्फ और सिर्फ पढ़ाया जाएगा, रिसर्च के ऊपर फोकस किया जाएगा और उसके साथ साथ जो फेलो, जो नंबर ऑफ फेलोज है उनको रिड्यूस किया जाएगा। आपको किसको फेलोशिप मिलेगा, कौन किसको एडमिशन मिलेगा, वो सरकार डिसाइड करेंगे। गवर्नमेंट के पास यहाँ पे भेटो पावर आ जाएगा। भेटो पावर आ जाएगा मतलब वो अपने हिसाब से अमेंड कर सकते हैं रूल्स रेगुलेशंस को, रेगुलेशंस को पास कर सकते हैं अपने हिसाब से। और उसके साथ साथ कंडीशंस को और स्ट्रिक्ट बना दिया गया एफिलिएशंस करने के लिए। ओके, मतलब जो एफिलिएटेड प्राइवेट कॉलेजेस एफिलिएट करने के लिए और भी स्ट्रिक्ट कानून बना दिए गए। पाँच लाख रुपया मिला पाँच साल के लिए, नेक्स्ट फाइव इयर्स के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रूव कर सकेंगे हायर एजुकेशन को और यूनिवर्सिटीज़ को। और उसके साथ साथ कर्जन ने ये जस्टिफाइड किया था कि हम कंट्रोल इसलिए कर रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ में क्योंकि हम क्वालिटी और एफिशिएंसी के ऊपर काम करना चाहते हैं। बट उनका उनका वो आ, मतलब नहीं था, उनका वो चीज़ नहीं था, बट वो ज़्यादा से ज़्यादा किसके ऊपर फोकस कर रहे थे, लॉयल्टी बढ़ाना चाहते थे जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं सरकार के लिए। ओके, तो ये था आपका इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट 1904। तो देखिए ये एक क्वेश्चन है जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछा गया है। फर्स्ट इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन जो 1902 में आया था उसके चेयरमैन कौन था, उसका हेडेड बाय कौन? गुरुदास बनर्जी, सैयद हसन बिलग्रामी, विलियम एडम या फिर थॉमस रेले। तो आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर्स मुझे बताना है कि करेक्ट आंसर्स क्या होगा। ओके, तो इसी के साथ आपका पूरा का पूरा इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट यहीं पे कंप्लीट होता है। अब देखिए यहाँ पे UGC NET का एक्सक्लूसिव रिकॉर्डेड कोर्सेज भी अवेलेबल है, UGC NET के लाइव कोर्सेज भी अवेलेबल है। ओके, तो लाइव रिकॉर्डेड कोर्सेज में आपको कोर्सेज में हमारे यहाँ पे कोर्सेज में क्या क्या मिल जाएंगे, आपको लाइव बैचेस मिल जाएंगे, रिकॉर्डेड कोर्सेज मिल जाएंगे, उसके साथ साथ आपको यहाँ पे लेक्चर सीरीज मिल जाएंगे, पूरे के पूरे लेक्चर्स मिल जाएंगे और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज भी मिल जाएंगे। तो आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप लाइव कोर्सेज भी परचेस कर सकते हैं और या फिर रिकॉर्डेड कोर्सेज भी आप परचेस कर सकते हैं। ओके, उसके साथ साथ अगर आप हमारे IFAS ऐप में विजिट करेंगे वहाँ पे फ्री के कंटेंट बहुत सारे हैं अपलोडेड है, तो वहाँ पे फ्री में जाके आप बहुत सारे क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हैं, मॉक टेस्ट दे सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जो चीज़ फ्री में मिल रहा है बिल्कुल भी उसे छोड़िए मत। ओके, उसके साथ साथ यहाँ पे आपको फैकल्टीज़ के डेमो वीडियोस मिल जाएंगे, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा एग्जाम्स के बारे में अगर आप न्यू एस्पिरेंट्स हैं, सिलेबस के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, लास्ट दो साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर भी यहाँ पे मिल जाएंगे, लास्ट दो साल के कटअप भी आपको मिल जाएंगे और लास्ट दो साल के पेपर एनालिसिस भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे। तो सिंपली आपको विजिट करना है हमारे वेबसाइट में www.ifsonline.com में, या फिर और अधिक इंफॉर्मेशन के लिए इस नंबर पे भी आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। तो ये कुछ हमारे टॉपर्स हैं। ओके, तो आप भी इनके तरह बन सकते हैं।
ओके, तो अगर आपने अभी तक हमारे IFAS ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो हम हमारे IFAS ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, और वहाँ पे हमारे ऐप में विजिट कर सकते हैं, UGC NET के सेक्शन में UGC NET paper 1 में विजिट कर सकते हैं और वहाँ पे जितने भी फ्री के कंटेंट है वो सारे के सारे फ्री के कंटेंट को आप पढ़ सकते हैं और वहाँ पे आपको पीडीएफ के फॉर्म में भी मिल जाएंगे, पीडीएफ को भी आप पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं जो भी हमारे यहाँ पे क्लासेस हो रहे हैं। So that's all from my side. अगर आपको कहीं पे कहीं पे कुछ भी क्वेरी है, कहीं पे कुछ भी डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियोस यहाँ पे हमारे तरफ से मिलते रहेगा। ओके, बस और कुछ दिनों की बात है, अच्छे से मेहनत कीजिए। ओके, अप्रैल में आप सबका महाराष्ट्र सेट का एग्जाम आने वाला है, जून में UGC NET एग्जाम्स आने वाला है, तो अच्छे से मेहनत कीजिए और इसी अटेम्प्ट को आप अपना लास्ट अटेम्प्ट बनाइए और इसी बार ही इस एग्जाम को क्लियर कीजिए। ओके, तो कहीं पे अगर कहीं पे कुछ भी क्वेरी होगा, कहीं पे कुछ भी डाउट होगा तो डेफिनेटली आप मुझे पूछिए रिलेटेड टू एनीथिंग। और जो भी मैंने क्वेश्चंस यहाँ पे आपको पूछा है उस क्वेश्चंस को आप बताइए सॉल्व करके। ओके, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है इस बार का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, प्रीवियस इस बार का जो एग्जाम हुआ था वहां से ये क्वेश्चंस आपको पूछा गया है। ओके, चलिए, तो that's all from my side. फिर मिलेंगे आप सबके साथ, फिर मिलूंगा आ, कुछ न्यू टॉपिक के साथ। टिल then पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, मोटिवेटेड रहिए, फोकस रहिए and happy learning to all of you.